उपराष्ट्रपति की योग्यता क्या होगी, फिर उपराष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार होगा, फिर चुनाव होने के बाद उपराष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा, और उपराष्ट्रपति को क्या अधिकार और क्या शक्तियां मिलेंगी फ्रेंड्स, और उपराष्ट्रपति को हटाने की क्या विधि होगी, और उपराष्ट्रपति को क्या वेतन दिया जाएगा। तो इस बारे में इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। उपराष्ट्रपति से जो भी आपके डाउट्स होंगे, जो भी कुछ क्वेश्चंस होंगे, वो इस वीडियो में हम लोग पूरे क्लियर करेंगे। और साथ ही में वीडियो के एंड में मैंने आपके लिए क्वेश्चन आंसर सेट लगाया है फ्रेंड्स। तो उससे क्या होगा, जितना भी हमने स्टडी करेंगे इस वीडियो में उपराष्ट्रपति के बारे में, तो एंडिंग में वो क्वेश्चन आंसर के थ्रू आपका एक बार फिर से बहुत अच्छी तरीके से रिवीजन हो जाएगा और आपको आइडिया भी आ जाएगी कि उपराष्ट्रपति के टॉपिक से किस प्रकार एग्जामों में क्वेश्चन बनते हैं। तो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Knowledge Center 4U में। हमने पिछले वीडियो में जिस प्रकार राष्ट्रपति के बारे में पढ़ा, उसी प्रकार आज हम लोग उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे अनुच्छेद तिरसठ, यानी कि आर्टिकल 63। ये इंपॉर्टेंट क्यों है फ्रेंड्स कि भारत के संविधान में उपराष्ट्रपति पद के बारे में आर्टिकल 63 में ही बताया गया है फ्रेंड्स कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो यहाँ पे से एग्जामों में किस प्रकार क्वेश्चन बन जाएगा कि एग्जामों में पूछ लेंगे कि भारत के संविधान में उपराष्ट्रपति पद के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है। तो उपराष्ट्रपति पद के संबंध में अनुच्छेद तिरसठ में बताया गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो ये आर्टिकल 63 काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और देखिए कि उपराष्ट्रपति का जो पद है, तो वो पद का प्रावधान हमने किस देश के संविधान से लिया है, तो वो हमने लिया है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। तो ये भी आप लोग याद रखिए कि उपराष्ट्रपति पद के जो भी प्रावधान है वो हमने लिए अमेरिका के संविधान से। और उपराष्ट्रपति ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ये बताया गया है अनुच्छेद चौंसठ में। तो अभी तक मैंने आपको तीन पॉइंट्स बताए कि सबसे पहले उपराष्ट्रपति पद के बारे में अनुच्छेद तिरसठ में बताया गया है, और ये अब उपराष्ट्रपति का प्रावधान हमें हमने लिया है अमेरिका के संविधान से, और अनुच्छेद चौंसठ के तहत उपराष्ट्रपति ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। तो ये तीन पॉइंट्स आप लोग जरूर याद रखिए। और देखिए अभी राज्यसभा का पदेन सभापति तो होता है उपराष्ट्रपति, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य भी होता है क्या, तो नहीं फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा का पदेन सभापति के रूप में कार्य करता है, उसको सदस्यता प्राप्त नहीं है। और सदस्यता प्राप्त नहीं होने के कारण उपराष्ट्रपति को राज्यसभा में मतदान का भी अधिकार प्राप्त नहीं है, किंतु सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार उपराष्ट्रपति को प्राप्त है फ्रेंड्स। तो यहाँ से ये पॉइंट्स आप लोग याद रखिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, और यहाँ से एग्जामों में क्वेश्चन बनते हैं फ्रेंड्स, ठीक है।
तो अभी हम लोग उपराष्ट्रपति की योग्यता के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स कि वो व्यक्ति सबसे पहले तो भारत का नागरिक होना चाहिए और उस व्यक्ति की उम्र मिनिमम उम्र 35 वर्ष होनी चाहिए, यानी कि 35 वर्ष की आयु वो पूरी कर चुका हो और वो व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने योग्य होना चाहिए और निर्वाचन के समय किसी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए और संसद के किसी सदन या राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का वो सदस्य नहीं होना चाहिए। और इसमें अभी ये जो पॉइंट्स बताया ना फ्रेंड, तो इसका क्या मतलब है कि उपराष्ट्रपति पद के लिए कोई भी अगर व्यक्ति उम्मीदवार है तो उपराष्ट्रपति पद के सिवा वो दूसरा कोई भी पद धारण नहीं कर सकता। यहाँ पे इसका सीधा अर्थ यही है। अगर समझो उपराष्ट्रपति पद के अलावा उसके पास और अन्य दूसरे कोई पद होंगे तो जब वो व्यक्ति उपराष्ट्रपति पद की शपथ लेगा उस समय उसके जो बाकी के अधिकार थे, वो बाकी के जो पद थे, तो वो पदों की समाप्ति वहीं पे हो जाएगी। ऑटोमेटिकली वो पद वहीं पे उसके समाप्त हो जाएंगे फ्रेंड्स। सिर्फ और सिर्फ वो व्यक्ति उपराष्ट्रपति पद का कार्यभार संभालेगा। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिए। अभी हम लोग उपराष्ट्रपति के चुनाव के बारे में देखते हैं। तो उपराष्ट्रपति का चुनाव भी राष्ट्रपति के चुनाव की तरह ही होता है। किस प्रकार? ये अप्रत्यक्ष और गुप्त मतदान द्वारा ही होता है। और ये चुनाव पद्धति क्या होती है फ्रेंड्स? तो चुनाव पद्धति भी इसकी एकल संक्रमणीय मत पद्धति से इसकी वोटिंग होती है। एकल संक्रमणीय वोटिंग पद्धति हमने राष्ट्रपति के चैप्टर में पढ़ी थी फ्रेंड्स कि क्या होता है इसमें कि प्रायोरिटी के आधार पे वोटिंग की जाती है। और इसमें प्रायोरिटी के आधार पे क्या मतलब है कि समझो तीन व्यक्ति उम्मीदवार है तो उनको हम लोग प्रायोरिटी देंगे कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो वोटों की गिनती भी प्रायोरिटी के आधार पे ही होगी। अभी फ्रेंड्स हम लोग वोटों की गिनती की बात कर रहे हैं, तो वोट डालेगा कौन, किसको अधिकार है वोटिंग का? तो अभी देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है। तो उपराष्ट्रपति के चुनाव में वोटिंग करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों को प्राप्त है। अभी मैंने यहाँ पर निर्वाचित नहीं बोला है फ्रेंड्स। जब हम लोग राष्ट्रपति के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पे एक शब्द आया था निर्वाचित सदस्य, सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्य। परंतु उपराष्ट्रपति पद के जब चुनाव होगा तो उसमें लोकसभा और राज्यसभा के सारे सदस्यों को ये वोटिंग का अधिकार प्राप्त है। तो यहाँ पे ये डिफरेंस है, तो ये आप लोग याद रखिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए लोकसभा और राज्यसभा के सारे सदस्य वोटिंग कर सकते हैं और ये चुनाव पद्धति होगी एकल संक्रमणीय वोटिंग पद्धति से, प्रायोरिटी के आधार पे इसकी वोटों की गिनती होगी और किसी एक को बहुमत मिलेगा फ्रेंड्स। तो चलिए अभी हम लोग समझ लेते हैं कि वोटों की गिनती हो गई, किसी एक को बहुमत मिला। अभी उसको उपराष्ट्रपति के पद पे डायरेक्टली तो हम लोग उसको नहीं बिठाएंगे, पहले तो शपथ दिलाएंगे। तो शपथ कौन दिलाएगा फ्रेंड्स? तो शपथ दिलाते हैं राष्ट्रपति। तो उपराष्ट्रपति को शपथ दिलाने का कार्य करते हैं राष्ट्रपति। तो ये भी आप लोग याद रखिए फ्रेंड्स। और शपथ विधि के बारे में बताया गया अनुच्छेद उनहत्तर में।
आर्टिकल 69 के तहत उपराष्ट्रपति को शपथ राष्ट्रपति दिलाता है फ्रेंड। अभी उपराष्ट्रपति के कार्यकाल के बारे में देखते हैं। अभी शपथ विधि हो गई तो उपराष्ट्रपति कितने साल काम करेगा? तो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल होता है पाँच वर्षों का। परंतु पाँच वर्षों के अंदर उपराष्ट्रपति को अगर अपना पद त्यागना हो, रिजाइन देना हो, तो वह दे सकता है। तो वो अपना त्याग पत्र किसे देगा? वो अपना त्याग पत्र देगा राष्ट्रपति को। और ऐसी कंडीशन में समझो वो उसका कार्यकाल पाँच वर्षों का है उपराष्ट्रपति का, ठीक है, और उपराष्ट्रपति दो साल में ही रिजाइन दे रहा है, तो उसके बाद उसका पद तो रिक्त हो जाएगा, तो उसके पद पे कौन कार्य करेगा, उसका मतलब कौन संभालेगा? उपराष्ट्रपति पद तो खाली हो जाएगा, तो वो कौन संभालेगा? तो कोई भी नहीं संभालता। उपराष्ट्रपति का जब पद एक बार खाली हो जाए तो उसका वो पद रिक्त ही रहता है जब तक नया उपराष्ट्रपति चुनकर नहीं आता। तो इसकी भी कुछ सीमा है, कितने दिनों तक ये पद खाली रह सकता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स छः महीनों तक ये पद खाली रह सकता है और छः महीनों के अंदर ये उपराष्ट्रपति का चुनाव कराना अनिवार्य है और कंपलसरी कंपलसरी छः महीने के अंदर ये उपराष्ट्रपति का चुनाव कराना पड़ेगा और एक उपराष्ट्रपति को चुनकर लाना पड़ेगा। फिर नया उपराष्ट्रपति आ जाएगा फ्रेंड्स। तो अभी आप लोग सोचोगे कि अभी नया उसने दो साल काम किया तो अभी जो नया उपराष्ट्रपति आया तो क्या वो सिर्फ तीन साल के लिए आया है? नहीं फ्रेंड्स, तो जो उपराष्ट्रपति अभी नया चुनकर आया है तो उसका कार्यकाल भी पाँच वर्षों का ही होगा और जिस दिन से उसने शपथ ली है उस दिन से उसका कार्यकाल गिना जाएगा, तो उस दिन से उसका कार्यकाल पाँच वर्षों के आगे गिना जाएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ से ये पॉइंट आपका क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अभी हम लोग नेक्स्ट पॉइंट के बारे में पढ़ते हैं और देखिए अभी हम लोग देखते हैं उपराष्ट्रपति के अधिकार और कार्यों के बारे में। अभी उपराष्ट्रपति को चुना, पाँच साल का कार्यकाल है उसका, तो एक काम क्या करेगा? तो उपराष्ट्रपति ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ये बताया गया आर्टिकल 64 और 89 में। और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति का क्या मतलब है कि ये अध्यक्ष के तौर पर ये काम करता है और ये इसका प्रमुख काम है। उपराष्ट्रपति का ये सबसे इम्पोर्टेंट काम है कि राज्यसभा का ये पदेन सभापति के रूप में कार्य करेगा। और सेकंड एडिशनल इसका काम क्या होता है कि जब राष्ट्रपति अनुपस्थित रहे, कि राष्ट्रपति के एब्सेंटी में राष्ट्रपति की हैसियत से उपराष्ट्रपति कार्य करता है, ये बताया गया फ्रेंड्स अनुच्छेद पैंसठ में। और राष्ट्रपति का पद कैसे रिक्त हो सकता है फ्रेंड्स? देखिए, अगर राष्ट्रपति बीमार हो जाए या राष्ट्रपति की उसके कार्यकाल के समय मृत्यु हो जाए और राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले अपना त्याग पत्र दे दे तो राष्ट्रपति का पद खाली हो सकता है। तो वैसे कंडीशन में उपराष्ट्रपति ये राष्ट्रपति का पद संभालेगा। अभी इसमें भी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है फ्रेंड्स कि जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद संभालेगा तो क्या उसके पास उपराष्ट्रपति के भी अधिकार होंगे और राष्ट्रपति के भी अधिकार होंगे क्या? ऐसा है क्या? नहीं फ्रेंड्स, जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद संभालेगा तो सब अधिकार उसको राष्ट्रपति के मिल जाएंगे। अब वो राज्यसभा का पदेन सभापति के तौर पर काम नहीं करेगा, वो सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति के तौर पर ही काम करेगा और उसको वेतन और भत्ते भी राष्ट्रपति को जो वेतन और भत्ते दिए जाते हैं वही दिए जाएंगे और सारी शक्तियां और सारे अधिकार उसको राष्ट्रपति के प्राप्त हो जाएंगे। और ये फ्रेंड्स कितने दिनों तक कार्य कर सकते हैं उपराष्ट्रपति, ये राष्ट्रपति के तौर पर कितने दिनों तक कार्य कर सकते हैं, कितने माह तक इसकी अवधि है? तो फ्रेंड्स ये ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने की अवधि होती है। छः महीने के अंदर नया राष्ट्रपति चुनकर लाना ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। और मैक्स टू मैक्स यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा ये उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के तौर पर छः महीने कार्य कर सकता है। अभी मैंने आपको बताया कि जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के तौर पर काम करेंगे तो उसको अधिकार और शक्तियाँ तो मिलेंगी और साथ ही साथ वेतन और भत्ते भी राष्ट्रपति को जो दिए जाते हैं वही मिलेंगे। तो ये बात हम कर रहे हैं राष्ट्रपति की। तो राष्ट्रपति का मासिक वेतन है पाँच लाख रुपया, तो उस समय उपराष्ट्रपति को भी पाँच लाख का वेतन दिया जाएगा। और उपराष्ट्रपति का मैंने अगर आपको अभी ये तो हमने बताया कि राष्ट्रपति का वेतन होता है पाँच लाख, तो उपराष्ट्रपति का वेतन कितना होता है फ्रेंड्स? तो उपराष्ट्रपति का मासिक वेतन होता है चार लाख रुपए। ठीक है फ्रेंड्स, आपको एग्जामों में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, पूछ लिया जाता है एग्जामों में कि उपराष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना है। उपराष्ट्रपति का मासिक वेतन चार लाख रुपया है, तो राष्ट्रपति का मासिक वेतन पाँच लाख रुपया है फ्रेंड्स। तो आपको यहाँ पे उपराष्ट्रपति के अधिकार और कार्यों के बारे में पता चल गया होगा और साथ ही साथ उनके वेतन के बारे में भी आइडिया आ गई होगी। अभी हम लोग फ्रेंड्स देखते हैं कि उपराष्ट्रपति को पद से हटाने की क्या विधि होगी। देखिए फर्स्ट कंडीशन में हमने देखा कि उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र खुद दे सकता है, मतलब खुद रिजाइन कर सकता है, खुद से उसको काम, मतलब अगर खुद चाहे वो कि मेरे को काम नहीं करना तो खुद रिजाइन दे सकता है। और अगर राज्यसभा के सदस्य चाहे तो उपराष्ट्रपति को पद से निकाला जा सकता है। तो उसकी क्या विधि होगी, क्या प्रोसीजर रहेगा, उसके बारे में अभी हम लोग पढ़। तो देखिए उपराष्ट्रपति ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, तो इसीलिए उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का अधिकार राज्यसभा के सदस्य को प्राप्त है। तो उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए राज्यसभा में एक प्रस्ताव लाना पड़ेगा फ्रेंड्स, और जब भी ये प्रस्ताव लाएंगे तो चौदह दिन पहले ये प्रस्ताव के बारे में राज्यसभा में नोटिस देनी पड़ेगी। और अगर राज्यसभा में ये प्रस्ताव पारित होगा, यानी कि बहुमत से पारित हो जाएगा ये प्रस्ताव, तभी ये प्रस्ताव लोकसभा में भेजा जाएगा। और लोकसभा में भी अगर ये प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से अगर पारित होता है तो उपराष्ट्रपति को अपना पद छोड़ना पड़ेगा, तो उसका अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो इस प्रकार उपराष्ट्रपति को पद से हटाने की विधि बताई गई है। कि एक बार शॉर्ट में मैं फिर से आपको बता देता हूँ। तो राज्यसभा में उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव रखा जाएगा। चौदह दिन पहले उपराष्ट्रपति को इसकी, इसके बारे में बताया जाएगा, राज्यसभा में इसके बारे में नोटिस दी जाएगी। राज्यसभा में अगर यह प्रस्ताव पारित होता है बहुमत से तो ये लोकसभा में प्रस्ताव जाएगा, और लोकसभा में भी दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित होता है तो उपराष्ट्रपति को अपना पद त्यागना पड़ेगा।
ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग ने उपराष्ट्रपति को हटाने की विधि भी पढ़ ली। तो इस वीडियो में हमने फ्रेंड्स अभी तक उपराष्ट्रपति की योग्यता पढ़ ली, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव के बारे में पढ़ा, शपथ विधि के बारे में पढ़ लिया, उपराष्ट्रपति को हटाने की विधि भी पढ़ ली, उपराष्ट्रपति के अधिकार एवं कार्य भी पढ़ लिए और उपराष्ट्रपति के वेतन के बारे में भी पढ़ लिया। तो ऑलमोस्ट जो भी क्वेश्चंस एग्जामों में बनते हैं तो उनके बारे में हमने अभी डिस्कस कर ली। तो अभी फ्रेंड्स हम लोग इन सब का रिवीजन करते हैं, तो हम लोग क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते हैं। अगर आपको अभी तक का वीडियो समझ में आया होगा तो आपके लिए ये क्वेश्चन आंसर काफ़ी ईजी जाएंगे फ्रेंड। इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आप इजीली दे पाओगे। और अगर आपको इन क्वेश्चंस का आंसर पता होगा फ्रेंड्स तो आप लोग इसे कमेंट सेक्शन में भी लिखिए, इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। अभी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति पद के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो फ्रेंड्स भारत के उपराष्ट्रपति पद के बारे में किस अनुच्छेद में बताया है? तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। आर्टिकल 63 में बताया गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। अभी सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान हमने किस देश के संविधान से लिया है? तो उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान हमने लिया है अमेरिका के संविधान से। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, उपराष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो उपराष्ट्रपति को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। अभी देखिए उपराष्ट्रपति का वेतन कितना होगा? तो उपराष्ट्रपति का वेतन कितना होगा फ्रेंड्स, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिए। आपको सभी को यह पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप लोग इसे कमेंट सेक्शन में लिखिए, 4 लाख होगा या 5 लाख होगा या 1.5 लाख होगा या 3 लाख होगा, ये चारों में से आपको जो भी सही लगे, अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा है तो इसका आप आंसर इजीली दे सकते हो। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र देता है राष्ट्रपति को। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा का पदेन सभापति के रूप में कौन कार्य करता है? तो राज्यसभा का पदेन सभापति के रूप में उपराष्ट्रपति कार्य करता है, यानी कि राज्यसभा के अध्यक्ष के रूप में उपराष्ट्रपति कार्य करता है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी देखिए भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? तो, तो अभी तक हमने ये पढ़ा नहीं था फ्रेंड्स, पर आप सभी को आंसर पत, इसका भी आंसर आपको पता होना जरूरी है। एग्जामों में यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो उपराष्ट्रपति के यहाँ पे चुनाव के बारे में बोला है, तो चुनाव के बारे में बताया आर्टिकल 66 में। तो ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम कितने अवधि तक कार्य कर सकता है? तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने तक कार्य कर सकता है और छः महीने के अंदर राष्ट्रपति का इलेक्शन लेना अनिवार्य है और नया राष्ट्रपति चुनकर लाना अनिवार्य है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, jakir Husain. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने उपराष्ट्रपति के बारे में स्टडी करी और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस भी करे और एंड में हमने क्वेश्चन आंसर भी सॉल्व करे। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और आपको उपराष्ट्रपति पद का जो ये पूरा कंसेप्ट है वो भी अभी क्लियर हो गया होगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। इस प्रकार के नए नए वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।